जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super Study यूट्यूब चैनल में। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती 2023 के बारे में फिजिकल की पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आप लोगों को देने वाला हूं। जैसा कि आप लोगों को पता है, इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसमें सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिजिकल होना है, ठीक है। तो आप लोगों को फिजिकल पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि आपको एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा समय मिल जाएगा, लेकिन फिजिकल के लिए समय नहीं मिलेगा और फिजिकल ही सबसे ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ पुलिस में पेपर का लेवल उतना हाई नहीं रहता है, लेकिन फिजिकल काफ़ी हार्ड रहता है। तो आप लोगों को इसके बारे में पूरी डिटेल्स होना चाहिए। इसमें क्या-क्या होगा, जैसे कि दौड़, ऊंची कूद, लंबी कूद, गोला फेंक, ठीक है, और इनमें कितने क्या अंक यहाँ पर आप लोगों को दिए जाएंगे, किस तरीके से क्वालिफिकेशन रहता है। साथ में सिलेबस को भी हम डिस्कस करेंगे, पूरा सिलेक्शन प्रोसेस इस वीडियो में हम देखेंगे, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी अपडेट्स आती है वो आप लोगों को मिलती रहे। तो यहाँ पर देखिए फिजिकल में जो है क्या-क्या होने वाला है, इसको हम नोटिफिकेशन के माध्यम से ऑफिशियली जो है यहाँ फिजिकल में आपकी हाइट मापी जाएगी, ठीक है। और हाइट यहाँ पर किसके लिए कितनी यहाँ पर मांगी है वो ये नोटिफिकेशन में मेंशन किया हुआ है। यहाँ पर आप देखेंगे तो देखिए सबसे पहले आपका सामान्य जाति है ना, अनुसूचित जाति तथा अन्य पिछड़ा वर्ग, ठीक है, इनके लिए जो ऊंचाई है वो 168 है, ठीक है। आ, मेल के लिए, ठीक है, याद रखिएगा पुरुषों के लिए 168 है, महिलाओं के लिए एक है, और यहाँ पर जो सीना रहेगा वो इक्यासी से छियासी जो है सिर्फ पुरुषों के लिए रहेगा। अनुसूचित जनजाति वर्ग जो है इसके लिए जो मेल कैंडिडेट के लिए हाइट है एक सेंटीमीटर और फीमेल के लिए भी एक सेंटीमीटर। वही यहाँ पर जो बस्तर या जो अलग जो जिला है, ठीक है, इसके लिए अनुसूचित जाति के लिए यहाँ पर एक सौ तिरपन और फीमेल के लिए भी एक सौ तिरपन यहाँ पर रखा गया है। यहाँ पर फिर आप लोगों का होगा सीना, ठीक है, आपका सबसे पहले हाइट मेजरमेंट होगा, उसके बाद आपको सीना वाला मेजरमेंट होगा, जिसके लिए यहाँ पर आपका इक्यासी से पचासी यानी पाँच सेंटीमीटर कम से कम आपको फुलाना है, ठीक है। फिजिकल में और भी चीज़ें चेक होगी जिसमें आपका दिव्यांग नहीं होना चाहिए, आप नौकनी नहीं होना चाहिए, फ्लैट फुट नहीं होना चाहिए। नौकनी का मतलब आपके दोनों घुटने आपस में जो है टकराने नहीं चाहिए दौड़ते समय। फ्लैट फुट मतलब आपका जो पैर का तलवा है वो जो है पूरी तरीके से चिपकना नहीं चाहिए, उसमें गैप आना चाहिए, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। अब देखिए यहाँ पर चयन प्रक्रिया में क्या बोला है, देखिए इसको आप ध्यान से देखिए और सारी चीज़ें समझिए। चयन प्रक्रिया में यहाँ पर बोला है कि देखिए सबसे पहले आपकी विभिन्न चरणों में जो है परीक्षा संपादित की जाएगी। सबसे पहले आप लोगों के लिए दस्तावेजों की जांच होगी, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद शारीरिक नापजोख, जैसे कि मैंने बताया आपको, आपकी हाइट मापी जाएगी, आपका सीना मापा जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर आप देखेंगे, देखिए इसमें आपकी लंबी कूद भी होना है, ठीक है, लंबी कूद होना है, ऊंची कूद होना है, गोला फेंक भी यहाँ पर होना है और दौड़ होना है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। तो देखिए यहाँ पर एक एक चीज़ों को आप ध्यान से समझेंगे।
देखिए इन्होंने यहाँ पर बोला है कि 100 मीटर की दौड़ या 800 मीटर की दौड़, ठीक है, और उसके लिए जो अंक है वो 100 अंक है, ठीक है। यहाँ पर फिजिकल के भी अंक आपके जुड़ेंगे और फाइनल मेरिट लिस्ट में यहाँ पर आपके काम आएंगे, ठीक है। उसके बाद लिखित परीक्षा जो होगी वो भी 100 अंक की यहाँ पर होने वाली है। अब देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, आरक्षक चालक, ठीक है, जो आप लोगों का ड्राइवर पोस्ट है, ठीक है, यह आरक्षक ट्रेड, चालक और ट्रेड के लिए दस्तावेज की जांच के बाद आपका जो है ये सारी चीज़ें तो सेम होगी, लेकिन पुरुष अभ्यर्थियों के लिए 1500 मीटर की दौड़ होगी अगर आप चालक ड्राइवर के लिए और ट्रेड के लिए अप्लाई करते हैं तो, ठीक है। और महिलाओं के लिए 800 मीटर की दौड़ होगी, ये चीज़ आप याद रखेंगे, ठीक है। अगर आप चालक और जो है ट्रेड के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको 1500 मीटर की दौड़ होगी, ठीक है। इसके लिए मैं आपको टाइमिंग भी अभी यहाँ पर बताऊँगा आगे, ठीक है। और यहाँ पर आप लोगों की जो है लिखित परीक्षा सेम होगी, ठीक है। ट्रेड टेस्ट के यहाँ पर आप लोगों के 25 अंक होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप याद रखिएगा कि आप लोगों का अगर चालक या ट्रेड के लिए कर रहे हैं तो 25 अंक जो है आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर एग्जाम जो है ट्रेड के जोड़े जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये जो दिया है आप लोगों का जीडी के लिए, ठीक है, 100 मीटर की दौड़ और 800 मीटर की दौड़ जो है ये आप लोगों को 100 अंक का होने वाला है जीडी के लिए, ठीक है, आरक्षक जीडी के लिए। लेकिन ट्रेडमैन चालक और जो ट्रेड के लिए है वो यहाँ पर आप याद रखिएगा। उसके बाद ये तो आप लोगों का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर आपके पास खेल प्रमाण पत्र है तो उसके लिए यहाँ पर सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कितने क्या अंक यहाँ पर दिए जाएंगे। लंबी कूद के लिए आपको जो है 20 अंक दिए जाएंगे, ऊंची कूद के लिए 20 अंक रहेंगे, गोला फेंक के लिए 20 अंक, 100 मीटर की दौड़ के लिए 20 अंक और 800 मीटर की दौड़ के लिए यहाँ पर जो है 20 अंक रहेंगे। ये है आप लोगों का आरक्षक जीडी के लिए, ठीक है। जीडी के लिए आप अगर फॉर्म भर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पर देखिए इन्होंने एक चीज़ मेंशन किया हुआ है कि इसमें आपको जो है शारीरिक दक्षता परीक्षा में कम से कम 60% अंक लाने हैं, यानी 20-20, यानी आप देख पा रहे हो कि 100 में आपको कम से कम 60 नंबर लाने हैं तभी आप पास है, क्वालिफाई है। लेकिन उससे अगर ज़्यादा लाते हैं तो आपको मेरिट में काम आएगा। लेकिन यहाँ पर जो सामान्य जाति है, ठीक है, उसके लिए यहाँ पर 50% अंक अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति उनके लिए यहाँ पर बोला हुआ है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ आप याद रखेंगे, आरक्षक चालक और जो ट्रेड के लिए है उसके लिए 1500 मीटर की दौड़ जो है उसके लिए पाँच चालीस मिनट आपको यहाँ पर दिया जाएगा और महिलाओं के लिए 800 मीटर की जो दौड़ होगी चालक और ट्रेड के लिए वो आपकी 3 मिनट 20 सेकंड के लिए होगी, ठीक है। फिर लिखित परीक्षा होगी जिसमें यहाँ पर 50 गुना जो फिजिकल में पचास सॉरी पचास फिजिकल में पाँच पंद्रह गुना जो है स्टूडेंट को जो है यहाँ पर बुलाया जाएगा। याद रखिएगा 2 घंटे का आपका पेपर होगा 100 अंकों के लिए, ठीक है, ये चीज़। उसके बाद आपका चालक के लिए ट्रेड टेस्ट होगा, यानी आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा 25 अंक का, ये भी आप याद रखेंगे। अब देखिए नीचे आप आ जाएंगे, यहाँ पर आप लोगों को जो है अंक दिया हुआ है, ठीक है, देख पा रहे होगे। लंबी कूद जो है 3 मीटर पैंसठ सेंटीमीटर से कम, ठीक है, 3 मीटर पैंसठ सेंटीमीटर से सॉरी सेंटीमीटर से कम के लिए 0 अंक है, ठीक है, ये याद रखिएगा। उसके बाद 3 मीटर तक सॉरी तीन मीटर पैंसठ सेंटीमीटर से जो है तक अगर आप करते हैं तो सात अंक यहाँ पर दिए जाएंगे। लेकिन अगर आप पाँच मीटर चालीस सेंटीमीटर करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है बीस अंक दिए जाएंगे, ठीक है। तो इसको आप कन्वर्ट कर लीजिएगा फीट में, ठीक है। ये आप देख लीजिएगा कि लंबी कूद में जो है कितना आपको मिनिमम जो है करना है, ऊंची कूद गोला कितना है, तो गोले का वजन सोलह पाउंड रहेगा, ठीक है। इसमें आप लोगों को जो है पाँच मीटर से जो है ऊपर ही फेंकना है। पाँच मीटर तक आपने फेंके तो सात अंक मिलेंगे, छः मीटर फेंके तो आपको ग्यारह अंक मिलेंगे। ये आपके नंबर यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं, ठीक है। दौड़ में उसी तरीके से सौ मीटर की दौड़ है, ठीक है। इसमें आपका चौदह सेकंड या उससे कम करते हैं तो आपको बीस सेकंड मिल बीस नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। उसमें फिर जो है आप लोगों को अगर आप सेकंड बढ़ाते हैं तो फिर नंबर कम हो जाएंगे। दौड़ में बात करें तो यहाँ पर दो मिनट तीस सेकंड का समय दिया है, जिसके लिए बीस अंक आपको दिए जाएंगे। इससे अगर आप कम में करते हैं तो चौदह नंबर, सात नंबर, इस तरीके से जो है यहाँ पर बांटा गया है। तो देखिए एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, सबसे पहले आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है होगा, ठीक है। फिजिकल सेंटर पर ही जो है सारी चीज़ें होगी। उसके बाद आपकी हाइट मापी जाएगी, आपका सीना मापा जाएगा, ठीक है। सीना मापने के बाद आप लोगों की जो है रनिंग, ठीक है, ऊंची कूद, लंबी कूद, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप लोगों की होगी और उस अकॉर्डिंग आपको नंबर भी जो है दिए जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी किस तरीके से जो है यहाँ पर इसका पूरा फिजिकल का प्रोसेस रहता है। और नया ये जो है आप लोगों का नोटिफिकेशन है, इसमें सारी चीज़ें जो है नए तरीके से जो है यहाँ पर की जो है जीडी के लिए अलग है, ठीक है, और ट्रेडमैन्स के लिए भी अलग है। तो ये सारी चीज़ें है, उम्मीद है सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। कोई डाउट है तो कमेंट जरूर करना, वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।